Aap Ki Baat कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है और मैं हूं हरीश चोपड़ा। जैसा कि आप जानते हैं, हम इस कार्यक्रम में किसी भी विधा में, किसी भी क्षेत्र में उल्लेखनीय सेवाएं देने वाले व्यक्तित्व से आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनके अनुभवों से आपको अवगत कराते हैं। भारत अपने आप में एक महान राष्ट्र है। अगर हमें ज्ञान प्राप्त करना है तो उसके लिए हमारे पास शास्त्र है। अगर क्षात्र तेज प्राप्त करना है तो उसके लिए शस्त्र है। और जिस धरा पर सैनिकों के पांव पड़ते हैं उसकी रज रज जो है वो अपने आप में एक पवित्र गोधूली के समान है। इन्हीं विषयों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं राष्ट्र मंदिर के संस्थापक भाई अजय जी गुरुजी। गुरुजी, आपका बहुत बहुत स्टूडियो में आने के लिए स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
गुरुजी, मेरा पहला सवाल है आपसे,
जी।
जब भारत में एक तरह से भौतिक दौड़ लगी हुई हो, अध्यात्म कहीं पीछे छूटता जा रहा हो, ऐसी स्थिति में जब बहुत सारी सामाजिक विडंबनाएं हमारे सामने हैं, राष्ट्र के सामने बड़ी बड़ी चुनौतियां सामने हैं, चाहे वो आर्थिक चुनौतियां हों, चाहे वो सामाजिक चुनौतियां हों, चाहे वो विदेश नीति की मूर्ति, ऐसी स्थिति में इन चुनौतियों के बीच आपने राष्ट्र मंदिर विश्व रामायण आश्रम की स्थापना की। आपने इस मंदिर निर्माण के पीछे जो आपका लक्ष्य है वो क्या था?
सबसे पहले तो मैं संतवाणी के माध्यम से सभी दर्शकों को, श्रोताओं को अपनी राम राम प्रेषित करूंगा। और दूसरा, आपने चोपड़ा जी पूछा कि राष्ट्र मंदिर और विश्व रामायण आश्रम के पीछे का लक्ष्य क्या है। देखिए, किसी भी जो हम व्यवहार में देखते हैं, किसी भी वस्तु का, तथ्य का निर्माण विचार से होता है। अगर विचार शुभ हैं तो प्रकृति भी आपका साथ देती है। आज राष्ट्र के सामने बहुत प्रकार की चुनौतियां हैं, पर आध्यात्मिक शिक्षा, हमारी भारतीय सांस्कृतिक शिक्षा हमें सभी प्रकार से चुनौतियों का सामना करने की शिक्षा प्रदान करती है, बल प्रदान करती है। और जब जब व्यक्ति राष्ट्र के लिए सोचता है, जब व्यक्ति का ध्येय राष्ट्रहित में हो, तो समस्याओं का समाधान प्रारंभ हो जाता है। और जो राष्ट्र मंदिर का जो निर्माण किया गया, सभी लोग अक्सर आप देखेंगे कि सब लोग वंदे मातरम कहते हैं, जय हिंद कहते हैं। तो ऐसी भावना थी कि एक ऐसा मंदिर भी होना चाहिए जहां भारत माता का प्राण प्रतिष्ठित विग्रह हो। अक्सर आप देखते हैं कि भारत माता का की मूर्ति होती है, तस्वीर होती है, परंतु आने वाली संतति, आने वाले नौजवान, आने वाली पीढ़ी जहां जय माता की कहती है, वहां वंदे मातरम भी उस मूर्ति के सामने समक्ष कह सकें और स्वाभिमान को महसूस कर सकें, इसलिए राष्ट्र मंदिर बनाने की आवश्यकता प्रारंभ हुई या इसका विचार आया। साथ में ही संस्कार, संस्कारों में हर समस्याओं का समाधान छुपा हुआ है और आने वाली पीढ़ी संस्कारिक हो, राष्ट्र भक्ति से परिपूर्ण हो और उनके अंदर वो भावना हो जो भारतीयता की भावना हो, इसलिए ये राष्ट्र मंदिर और विश्व रामायण आश्रम का विचार किया गया। ये राष्ट्र मंदिर है जहाँ भारत माता का प्राण प्रतिष्ठित विग्रह है और मीडिया ने कहा ये विश्व का पहला ऐसा विग्रह है जहाँ भारत माता का नित्य पूजन और उनका भोग प्रसादी होती है। साथ में रामायण आश्रम, आज रामायण पर बहुत सारे लोग शोध करना चाहते हैं, उस पर पी एच डी भी होती है और उस पर पढ़ना चाहते हैं, तो उन सब लोग जो इस प्रकार के शोधार्थी हैं या विद्यार्थी हैं या रामायण को जानना चाहते हैं, उन सबको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल सके कि वो भारतीय संस्कृति के बारे में जान सके, राम और रामायण के विषय में जान सके।
जी
क्योंकि हर हर आज भारत की नहीं, आज हर एक कंट्री की अपनी रामायण है। जैसे मलेशिया है, कंबोडिया है, indonesia है, कहीं शेरी राम है, कहीं पर राम कियन है, कहीं फ्रलम फ्रलाक है, कहीं महलादियन रामायण है, और तो अनेक कंट्रियों की अपनी अपनी रामायण है। तो हम लोगों ने विचार किया, प्रयास किया है कि हम वर्ल्ड की सभी रामायणों को हम एक जगह ला सकें। भारत के अलग अलग प्रदेशों की अपनी रामायण है जिनका बहुत सुंदर संदेश हम सब के लिए है, तो ऐसा हम सब आने वाली पीढ़ी के लिए कर सकें, इसलिए राष्ट्र मंदिर और विश्व रामायण आश्रम की आवश्यकता महसूस हुई और उस, इसको इसके लिए हमने उसको बनाया।
अच्छा गुरुजी, हम यद्यपि भारत जो है बदलते दौर में पाश्चात्य संस्कृति सभ्यता का अनुसरण करने लगा है, लेकिन भारत का मूलतः भारत ने पश्चिम को क्या दिया? भारत ने पश्चिम को दिया गीता, रामायण और वेद और इतने सारे बहुत सारे ऐसे महाग्रंथ दिए हैं जिससे समूचा विश्व आज अनुसंधान कर रहा है और कोरोना काल में उनको उनको शैली को अपनाया भी गया है। तो आपका जो एक पंक्ति का ध्येय है, मेरा राम मेरा राष्ट्र, इसके बाद इसकी परिभाषा को किस तरह से बांधा जाए?
देखिए, ये वास्तव में हमारे जीवन का ध्येय है कि मेरा राम मेरा राष्ट्र। राष्ट्र भारतीय भगवान प्रभु श्री राम राष्ट्र की संस्कृति के प्राण हैं। और एक बेटा कैसा हो, उससे पहले मैं ये क्लियर कर दूं, हम लोग श्रीलंका गए थे तो श्रीलंका में उस रामकथा का नाम था रामकथा फॉर वर्ल्ड पीस। तो वहाँ लोगों ने पूछा आप रामकथा से वर्ल्ड पीस की शुभकामनाएं कैसे देंगे या इसके पीछे वर्ल्ड पीस का क्या महत्व है।
जी।
तो हमने कहा आज कोई भी किसी भी जाति पाति धर्म किसी भी कंट्री का कोई भी व्यक्ति को ना हो, उसे राम जैसा बेटा चाहिए जो अपने माता पिता की आज्ञा मानकर राजपाट नहीं वनवास ग्रहण करता है। हर एक को राम जैसा मित्र चाहिए जो केवल बड़ों से मित्रता नहीं करता, वो निषाद को भी गले लगाता है, वो केवट को भी गले लगाता है। आज का जो हम आज समाजवाद की बात कहते हैं, राम ने समाजवाद दिखाया है। जैसे मैंने हमने पहले भी कहा कि वो निषाद को हृदय से लगाते हैं, केवट से हाथ जोड़ को निहोरा करते हैं कि हमें गंगा, और शबरी के झूठे फल खाते हैं, झूठा ये झूठन तो कहीं भी नहीं खाते देखा होगा आपने।
जी। हाथ जोड़ते हैं। हाँ, शबरी शबरी के आश्रम में जाकर के वो फल खाते हैं।
बात तो करते लोग बड़ी बड़ी करेंगे, परंतु जो सच्चा समाजवाद है, मानवता है, जहाँ पे ऊंच नीच का कोई भेदभाव नहीं है, वो राम ने दिखलाया है।
जी।
साथ में भाई, आदर्श भाई कैसा हो, आज बदलते युग में आप देखते हैं संपत्ति के लिए भाई भाइयों में लड़ाई होती है, पर राम संपत्ति के लिए लड़ाई नहीं करते। राम सारे भाइयों को समान चाहते हैं। तो आज हर एक को राम जैसा भाई चाहिए जो संपत्ति के बंटवारे के लिए नहीं लड़ता, घर में आई विपत्ति के बंटवारे के लिए आगे आता है। आज हर एक को राम जैसा नायक चाहिए। जब राम लंका की ओर बढ़े हैं तो एक राजा के पुत्र होने के नाते उन्होंने ऐसा नहीं कि अयोध्या से सेना मंगाई हो, परंतु वो एक सामान्य नायक से महानायक बने, एक मानव से परमात्मा की ओर बढ़ते हैं।
नायक तक बने।
साथ में वो आदर्श कहें तो एक आदर्श वीर भी हैं, आदर्श शत्रु भी हैं, जो हर समय युद्ध को टालना चाहते हैं। समुद्र से पार आने के बाद भी अंगद को भेजकर युद्ध को टालने का प्रयास किया जाता है। एक आदर्श राजा है जिसकी कल्पना गांधी जी भी करते हैं, जिसकी कल्पना आज रविदास जी भी करते हैं, जिसकी कल्पना पूरा संसार करता है राम राम राज्य की, कि जहाँ पर किसी को कोई कष्ट नहीं है, सब अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं।
जी
फिर वो एक आदर्श प्रजापालक हैं। राम के जीवन में समझौता नहीं है, सिद्धांत और धर्म है। और जब प्रजा माता सीता जी के प्रति संशय करती है तो वो उनको भी अपने धर्म के आगे त्याग देते हैं। अंत में आप देखें कि जब काल राम से चर्चा करने के लिए आए कि कोई हमें बातचीत में टोके नहीं, जो टोके उसको मृत्युदंड मिले, पर ऐसे में ये कहानी कथा लंबी हो जाएगी, संक्षेप में कहें तो जब लक्ष्मण जी अंदर को लक्ष्मण जी को अंदर आना पड़ता है तो राम जी उनको भी दंड देते हैं कि तुम्हें भी प्राण छोड़ने पड़ेंगे।
जी।
तो राम अपने धर्म से नहीं हटते, राम समझौता नहीं करते। ये आदर्श, ये बात, ये तथ्य, ये कथा आज के युवक और पूरे विश्व के लिए ग्रहणीय है। इसलिए मेरा राम मेरा राष्ट्र, राष्ट्र इसलिए कि जब व्यक्ति अपने जो व्यक्ति अपने राष्ट्र का सच्चा नहीं हो सकता वो अपने धर्म का सच्चा नहीं हो सकता। आज मेरे लिए मेरा राष्ट्र श्रेष्ठ है, या मेरा राम ही मेरा राष्ट्र है और राष्ट्र ही मेरा राम है। जैसे विवेकानंद जी ने एक आधुनिक भारत को संदेश दिया था कि आने वाला भारत ये समझ ले कि उसका सबसे बड़ा भगवान उसका राष्ट्र ही है। अगर वो ऐसा विचार करेगा तो राष्ट्र चहु और चहुमुखी उन्नति प्राप्त करेगा। इसलिए ये विवेकानंद जी की भी भावना थी जिसको हमने मेरा राम और मेरा राष्ट्र के रूप में प्रेषित किया।
गुरु जी, आपके कहने का अभिप्राय जो मैं समझता हूँ कि जिस समता मूलक समाज की कल्पना आज की केंद्र सरकार भी कर रही है और पिछले कई दशकों से आज़ादी के बाद से ही दलित हितों की, अल्पसंख्यक हितों की बात करती है, तो समतामूलक समाज की स्थापना की जो जो परसेप्शन है वो रामायण की ही then है।
जी जी रामायण की देन है। जी जी। और आप ये मान लीजिए रामायण अपने आप में एक ऐसा पूर्ण ग्रंथ है, हरि अनंत हरि कथा अनंता।
जी।
कब से राम कथा चली आ रही है, कब से भजन चले आ रहे हैं, कब से सत्संग चले आ रहे हैं। आजकल के प्रैक्टिकल युग में अगर किसी चीज़ की उपयोगिता कुछ महीनों की ना हो तो ये बुद्धि इतनी तार्किक होती है कि उस चीज़ को हटा देती है। पर कहीं ना कहीं इस आध्यात्मिकता की, इस ध्यान की, इस सत्संग की इतनी आवश्यकता है कि अनंत काल से चला आ रहा है और चलता रहेगा, हम रहे ना रहें। अगर आज हम राम राम नहीं बोलेंगे तब भी हमारे पीछे कोई लोग बोलेंगे राम नाम सत्य, सत्य बोलो गत्य है।
जी।
इसलिए उस सत्य को जीवन में समझना है। तो ये किसी जाति, राम किसी जाति पाति विशेष के लिए नहीं है कि उनका अनुसरण वही करें, क्योंकि राम समता का संदेश देते हैं, राम सहजता का संदेश देते हैं, राम सबके एक होने का संदेश देते हैं।
जी।
तो वो मानव से परमात्मा तक बनने की का एक मार्ग दिखलाते हैं।
गुरु जी, आपने अभी कंबोडिया का जिक्र किया, मलेशिया का जिक्र किया, बहुत सारे ऐसे देश जहाँ रामायण जहाँ रामायण का मंचन भी होता है और बड़े ही सांस्कृतिक ढंग से होता है, हालांकि वो मुस्लिम देश है।
जी जी जी
अब ये जो बात आपने कही कि जाति पाति, राम किसी एक के नहीं है, राम समग्र विश्व के हैं, राम श्री राम सार्वभौमिक है, तो इस ये कैसे लगता है कि जब कोई मुस्लिम राष्ट्र में हर साल रामलीला का बड़ा ही भव्य ढंग से मंचन होता है?
जी जी। देखिए, भगवान कृपा से भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार करने के लिए हमें एशिया महाद्वीप के अधिकांश राष्ट्रों में और उससे बाहर भी लगभग कई राष्ट्रों में जाना हुआ। आ, मलेशिया का पूर्व नाम है मलय प्रदेश, कंबोडिया है कंबोज।
अच्छा।
अभी हम जब कंबोडिया में कथा करने के लिए गए थे तो वहाँ से पुस्तक लेके आए हैं, the shadow of Rama in Asia Pacific. तो मलेशिया में आज भी वो जो मलय प्रदेश के रूप में वहाँ के जो शब्द हैं वो आ, संस्कृत से मिलते हुए हैं। जैसे वहाँ के जो मूल नेटिव हैं, हम जो वहाँ के निवासी हैं, वो उनको भूमिपुत्रा कहा जाता है, ठीक है जी।
जी जी।
और जिसको आप सिंगापुर कहते हैं वो सिंगापुर, कंबोडिया, कंबोज प्रदेश, मलेशिया, मलय प्रदेश, और जो ये थाईलैंड है, जो थाईलैंड है यहाँ के राजा राजा नहीं कहलाते, वहाँ के राजा राम कहलाते हैं। जैसे जैसे हम बोलते हैं फर्स्ट किंग, सेकंड किंग, या पहला राजा दूसरा राजा, परंतु थाईलैंड में बोलते हैं प्रथम राम, द्वितीय राम, तृतीय राम।
हम
तो इस तरह रा, रा, राजा को वो राम कहते हैं। इंडोनेशिया जो मुस्लिम बहुसंख्य राष्ट्र है, वो कहते हैं कि हमने धर्म बदला है पर अपनी संस्कृति नहीं बदली।
जी।
इंडोनेशिया की एक प्रसिद्ध कहावत है कि अगर आप अच्छा बनना चाहते हो तो राम को जानो और रामायण को पढ़ो। जहाँ पे आज लोग कहते हैं कि भाई गीता यहाँ का मुख्य ग्रंथ नहीं होना चाहिए।
जी जी जी।
वर्ल्ड में अपने आप पढ़े जाने वाला अगर कोई सबसे बड़ा स्पिरिचुअल ग्रंथ है तो वो गीता है। और और रामायण जिसको पूरे मतलब एंथस कल्चर के अंदर भी कहीं ना कहीं उनकी कहानी रामायण से मिलती है। तो राम की संस्कृति पूरे विश्व से ओतप्रोत है। अच्छा, एक विशेषता और है, राम इतने रमे हुए हैं, अगर वो कलाकार है तो अपनी पेंटिंग के द्वारा उसको प्रदर्शित करेगा, अगर वो कोई फिल्म मेकर है तो फिल्म के द्वारा, अगर वो कोई नृत्य करने करते हैं तो नृत्य, अर्थात जीवन की जितनी कलाएं हैं राम कहीं ना कहीं सबको भाते हैं और कहीं ना कहीं राम की अभिव्यक्ति सब लोग प्रस्तुत करते हैं। साथ में आ, सभी संस्कृतियों में, विदेश की जितनी संस्कृति हैं और भारत की संस्कृति में एक विशेषता यह है कि भारत हम राम हमारे यहाँ के आराध्य हैं।
जी।
भारत में राम हमारे यहाँ पे आराध्य हैं। आप किसी भी जगह कर पर्यटन के लिए जाएं तो वहाँ की बिल्डिंग को देखेंगे, वहाँ की इमारतों को देखेंगे, पर वो आप एक बार दो बार देख सकते हैं, आप दस बार नहीं देखेंगे।
जी।
अगर मैं कहूँ तो अगर हम ताजमहल देखने जाएं, व्यवहारिक पक्ष में अगर हम ताजमहल देखने जाएं तो हम ताजमहल को एक बार देखेंगे, दो बार देखेंगे, तीन बार देखेंगे, पर स्वेच्छा से या बिना काम से उसको बार बार देखने नहीं जाएंगे, एक बार देख लेंगे।
जी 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 बाहर नहीं देख,
पर उससे ठीक पहले वृंदावन है, उसमें आप बांके बिहारी जी का मंदिर है, वृंदावन धाम है, वहाँ के छोटे छोटे मंदिरों में आप अपना पूरा जीवन बिता दें तब भी आप ये नहीं कहेंगे बस मैंने देख लिया और क्या देखना है। बार बार सुबह दोपहर शाम आप निरंतर देखते रहें। यही अंतर है आध्यात्मिक आध्यात्मिकता में, दृष्टि में और देखने में।
यानी कि अध्यात्म जो है
हम ताजमहल देखने जाते हैं और वृंदावन दर्शन करने जाते हैं।
दर्शन करने जाते हैं,
इसलिए राम दर्शन का विषय है जो पूरे विश्व के लिए अनुकरणीय है और हमारी भारतीय संस्कृति आधार है। इसलिए मैं कहता हूँ मेरा राम मेरा राष्ट्र।
अध्यात्म और पर्यटन भारत में जब भी अब बहुत सारे शक्तिपीठ हैं, बहुत सारे भव्य मंदिर है, उत्तर से लेकर के दक्षिण भारत तक जहाँ लोगों की कतारें लगी रहती है, आप अध्यात्म को पर्यटन से जोड़ने से एक तो एक बहुत बड़ा विषय हो जाता है पर्यटन का।
जी जी।
आनंद के लिए पर्यटन करना एक अलग बात है, लेकिन धार्मिक दृष्टि से पर्यटन करना उसका एक अपना महत्व है। तो आपका दृष्टिकोण क्या है?
एक तो मैं संतवाणी को बहुत धन्यवाद दूंगा और चोपड़ा साहब आपको बहुत बहुत साधुवाद। आपने सारे विषय वो पूछे हैं जो अध्यात्म अध्यात्म से आज से जुड़ते हैं।
जी
हम कोई पुरानी बात नहीं कर रहे। आपने बहुत अच्छा एक ये विषय लिया है कि हमारा अध्यात्म, यहाँ की संस्कृति और यहाँ के सांस्कृतिक स्थान और पर्यटन का। देखिए, आप सब लोग भी दर्शक कहीं ना कहीं घूमने के लिए जाते होंगे, पर्यटन करने के लिए जाते होंगे। आप जब कहीं घूमने के लिए जाते हैं, जैसे हम लोगों ने कई विदेश यात्रा करी, यूरोप में भी हम लोग गए, तो यूरोप में आप कहीं घूमने के लिए जाते हैं, जब हम तो सत्संग कथा करने के लिए गए, पर वहाँ के पर्यटन स्थलों को हम देखने के लिए गए।
जी जी
तो आप जब कहीं पर्यटन करने जाते हैं तो वहाँ कुछ ना कुछ सीखते हैं।
जैसे मैंने सीखा कि वहाँ की स्वच्छता बहुत अच्छी होती है, वहाँ व्यवस्था बहुत अच्छी होती है, और जो लोग पर्यटक आए होते हैं वो बड़ी व्यवस्था में चलते हैं, कोई धक्का मुक्की नहीं होती।
चलते हैं, नहीं होती।
तो सीखने की योग्य बात है, सीखा आप कहीं से भी जा सकता है। पर जब भारत में पर्यटन करने के लिए आते हैं तो उसमें भारत वंदे विश्वगुरु, अर्थात भारत के विश्वगुरु बनने की संभावनाएं केवल हम ही नहीं करते, और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। जैसे आ, हम लोग सत्संग के लिए ऑस्ट्रेलिया गए थे, तो ऑस्ट्रेलिया के एक मेलबर्न के मेलबर्न में हम लोगों का सत्संग था। तो वहाँ के लोग हमें एक मेलबर्न के जंगल में लेके गए। तो आपको जानकर, दर्शकों को जानकर प्रसन्नता होगी कि जब मेलबर्न के जंगलों में लगभग बीस तीस किलोमीटर अंदर चले गए तो वहाँ शिवानंदा आश्रम था। शिवानंदा आश्रम था जहाँ पर एक बड़ा तालाब बनाया हुआ था, सौर ऊर्जा से वहाँ बिजली ली जाती थी। जो हमारी भारतीय परंपरा संस्कृति है उसी के अनुसार वो Shivananda Ashram university of meditation के नाम से वो जगह थी।
मेडिटेशन
तो वहाँ पता लगा तो वो सब लोग काशी से प्रभावित हुए थे और उस भावना को लेकर वहाँ आए।
जी।
ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में जंगलों में जाकर वृंदावन बसा हुआ है, गोविंद धाम बसा हुआ है। हम जब बाहर जाते हैं तो पर्यटन के लिए जाते हैं, आनंद के लिए जाते हैं, मनोरंजन के लिए जाते हैं। पर कोई जब व्यक्ति विदेश से भारत आता है तो पर्यटन के साथ वो यहाँ की संस्कृति सीखता है, यहाँ का अध्यात्म सीखता है, फिर यहाँ के जो गुणग्राही बातें हैं वो अपने घर लेके जाएगा और सौ लोगों को और बताएगा।
जी।
तो इससे भारतीय संस्कृति की महानता विदेश के लोग भी अपने आप उसको फ्लोट करेंगे, जिससे और भी लोग यहाँ के आने वाले आकर्षित होंगे। आज आप देखिए कि जब आप कोई बिल्डिंग देखते हैं तो बिल्डिंग को जो बनाता है वो कहता है ये पचास साल तक बिल्डिंग रहेगी, इसकी सौ साल तक मेंटेनेंस रहेगी, या पर उस पाँच सौ साल की बात नहीं करते।
जी। बात नहीं करो,
हमारे यहाँ केदारनाथ जी का मंदिर जानते ही नहीं कितना पुराना है।
कितना पुराना
हमारे इतने इतने दक्षिण भारत के अंदर आप कोणार्क चले जाएं तो आप ये देखेंगे उसमें कोई मशीन नहीं थी, कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, पर फिर भी उसकी मूर्तियाँ कितनी सुंदर बनी हुई हैं। जैसे जैसे सूर्य चलता है वहाँ सूर्य घड़ी बनी हुई है।
घड़ी बनी हुई है
तो आप ये देखेंगे कि हम लोग तो एक बार उसको देख के पास हो जाते हैं, परंतु विदेशी पर्यटक एक एक मूर्ति पर कई कई घंटे उसे निहारते हैं।
निहारते
तो वो कहीं ना कहीं हमारे भारतीय की स्थापित स्थापत्य कला है, जो जिसे आर्किटेक्चर कहेंगे, उसका भी ज्ञान लेके जा रहे हैं, हमारी आध्यात्मिकता को भी सीख के जा रहे हैं, हमारी संस्कृति को भी लेके जा रहे हैं।
जी।
और जैसे अभी आपने देखा कि इसी तीस तारीख को मोदी जी ने वाराणसी के अंदर देव दिवाली की।
अच्छा गुरुजी, बात अब अब देव दिवाली की आ गई तो भारतीय जो है, भारत में जो उत्सव का माहौल है, उत्सवों का ही देश है, और कोरोना की वायरस की बहुत बड़ी महामारी के बीच बहुत सी बंदिशें हम लागू थी, बहुत से नियम और हमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी करना है, फिर भी लोगों ने जिस ढंग से उत्सव मनाए।
जी। जी। जी।
आपने दिल्ली में पहली बार देव दीपावली का आयोजन किया, देव दीपावली तो वैसे हर साल मनाया जाता है, लेकिन दिल्ली में आपने एक प्रथम बार आयोजन किया, इसका श्रेय आपको जाता है।
मनाया जाए। जी
तो उधर प्रधानमंत्री मोदी जी कर रहे थे, दिल्ली में आप कर रहे थे, तो टीवी पर लाइव भी प्रोग्राम चल रहा था।
जी जी जी।
तो ये अपने आप में एक अनूठा प्रयास था, तो इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
आपने भारतीय संस्कृति में पर्व उत्सव की कही, कोई ना कोई दुख और इस परिस्थितियां स्थितियां बदलेंगी, नकारात्मक शक्तियां आएंगी, पर आप देखिए जब त्यौहार आता है तो मन के अंदर एक उत्साह आता है, मन के अंदर एक चेतना आती है। हमारे बुझे हुए दीपकों को ये त्यौहार जागृत करके जाते हैं, कहीं ना कहीं खुशी आएगी। और ये पर्व उत्सव भारतीय संस्कृति में भगवान भगवान के एक हज़ार आठ नामों में उसका उनका एक नाम है उत्सव प्रिय, उन्हें उत्सव प्रिय है।
चलिए
तो उत्सव से कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति जागृत होती है, हमारे मन में उत्साह आता है। और जो आजकल लोकल फॉर वोकल चल रहा है, आत्मनिर्भर भारत की बात चल रही है, उसमें आप ये देखें कि अभी जो देव दिवाली मनाई गई, एक घाट पर डिजिटल शो किया गया, लेजर शो किया गया।
जी जी। हाँ, वो भगवान बुद्ध के जीवन पर भी आधारित था सारा।
हाँ, जैसे एक सारनाथ में भगवान बुद्ध पर लेजर शो किया गया है, एक वाराणसी में भी शंकर जी के भजन के साथ लेजर शो किया गया।
जी किया गया
आप देखें, एक तरफ लेजर शो जो बहुत टेक्नोलॉजी के साथ है वो डिजिटल इंडिया को दर्शाता है, दूसरी तरफ पंद्रह लाख से ज़्यादा दिए आत्मनिर्भर भारत को दर्शाते हैं।
दर्शाते हैं।
क्योंकि जो दिए बनाने वाला तो कहीं कोई ना कोई एक कोई बंधु अपना भारत का है जो छोटे छोटे दिए बना रहा है, छोटे छोटे रुई के पैकेट भेज रहा है, या कहीं से जो घी तेल आ रहा है।
जी
तो कितना तो कार्य हमारे भारत के स्वदेशी को गया, और डिजिटल लेजर शो उसको डिजिटल इंडिया और आत्मनिर्भर भारत ये दोनों जुड़ रहे हैं, और इससे आने वाली पीढ़ी भी जुड़ेगी।
ये जरूरत है।
हमें ये प्रेरणा ये हुई कि जैसे कहा कि मंदिर दूर हैं, नहीं जा सकते, तो मंदिर भी आपके पास चल के आ सकता है। और साथ में चोपड़ा जी, हमने एक प्रयास किया है कि भारतीय संस्कृति एक धर्मनिरपेक्ष संस्कृति है जहाँ पे सबका आदर होता है।
जी
तो मॉल में पहले आप देखें सेंटा क्लोज लगते थे और क्रिसमस मनाया जाता था और सारे मॉल सजते थे। तो हमने सभी से आग्रह किया कि भाई जैसे आप क्रिसमस में सजाते हैं, क्रिसमस जरूर मनाएं, न्यू ईयर है मनाना चाहिए, हम उस कैलेंडर के अनुसार चलते हैं, हमारी फ्लाइटें उनके अनुसार चलती हैं, परंतु अपने नूतन वर्ष को भूल ना जाएं।
जी जी हाँ हाँ, मनाना चाहिए, ठीक जी, भूल ना जाए।
न्यू ईयर मनाएं पर अपने संवत्सर को, नव वर्ष को ना भूल जाएं। इसलिए जैसे आप क्रिसमस आने पर मॉल सजाते हैं क्रिसमस ट्री के साथ, वैसे रामनवमी आने पर कुछ रामायण की झांकी लगाएं, कुछ होली पर कुछ वृंदावन का भाव आ जाए, कुछ शिव पर कहीं रुद्राभिषेक का दर्शन हो, तो ऐसा प्रयास किया गया। तो देव दिवाली अगर हम वाराणसी नहीं जा रहे तो उसका दर्शन यहीं पर हो, अर्थात कहीं ना कहीं नई पीढ़ी को जोड़ना है।
तो हमारे ट्रेडिशन और नई टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी हम दोनों का समन्वय करेंगे तो हमारी आने वाली पीढ़ी भी जुड़ेगी। तो हमारा यही प्रयास था कि हम आने वाली पीढ़ी को भी जोड़ें और अपने ट्रेडिशनों को भी इस पेंडेमिक सिचुएशन में, इस कोरोना काल में, महामारी काल में उसको हम आगे बढ़ाएं।
गुरुजी, आप हर वर्ष श्रीलंका की अशोक वाटिका में जाते हैं और अशोक वाटिका से रामायण का इतिहास जो है पूरा का पूरा घटनाक्रम जुड़ा हुआ है, तो वहाँ जाकर के क्या महसूस होता है आपको?
जी जी। आ, मुझे ध्यान आता है चोपड़ा जी, दो हज़ार सात आठ की बात है, ये बयान आया था कि राम सेतु नहीं है।
जी
दो हज़ार आठ में एक बयान आया था। उस समय अपने आप में हम सारा जीवन, एक तो मैं कहूँगा कि जो अक्सर लोग इंग्लिश का एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं कि मैथोलॉजी, रामायण मैथोलॉजी, ये मैथोलॉजी नहीं है भाई, हाँ ये सत्य है।
जी जी। हाँ पुरा हाँ पौराणिकता नहीं है, सत्य है
क्योंकि असत्य को आप ज़्यादा दिन याद नहीं रख सकते।
जी,
आप खुद अपने आप ट्राई कर लीजिएगा, कोई झूठ बोलीजिएगा, कोई झूठ बोले किसी बात को लेके, हफ्ते बाद आप वैसे झूठ नहीं बोल पाएंगे। पर सत्य को आपने पाँच साल पहले बोला है, वो सत्य पाँच साल का दस साल के बाद भी आप जब बोलेंगे वैसे ही रहेगा।
वैसे ही रहेगा।
तो असत्य को हम याद नहीं रख सकते और सत्य भुलाया नहीं जाता। राम परम सत्य है। आज राम सेतु भी है, रामायण भी है, और उस पर शोध केवल भारत ने नहीं किया, श्रीलंका के साथ अनेक जापान और अनेक कंट्रियों ने वहाँ पर उसका शोध किया है।
नहीं, विवाद मुझे समझ नहीं आया कि उस पर क्या विवाद था कि पहले अंग्रेज़ों के ज़माने में भी जब शोध हुआ तो उसको एडम्स ब्रिज के नाम से जाना जाता है, उसका अस्तित्व था पहले।
जी जाना जाता है जी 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 जी। मैं आपको और भी निवेदन करूं, आज हम लोगों की टेंडेंसी ये हो गई है कि जब तक योग यहाँ रहा तो हम समझ नहीं पाए, पर इम्पोर्टेड होकर योगा होकर आया, योगा लौट के आया तो हम सोच रहे हैं कि हम लोग हम बहुत अच्छा कर रहे हैं।
योग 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 ही लौट के आया था
सत्संग में हम जाना पसंद नहीं करते, पर मेडिटेशन अगर शब्द आ जाए तो हम सोचते हैं मेडिटेशन जरूर करें, है ना जी।
जी,
तो ये शब्दों का हेरफेर आजकल चल रहा है कि हम बाहर से ज़्यादा प्रभावित होते हैं, जबकि बात सत्य है कि पूरा विश्व बाहर से प्रभावित है।
फिर फिर आता है,
आ, दो हज़ार आठ में कहा गया राम सेतु नहीं है, तो श्रीलंका टूरिज्म ने आ, हम लोगों को संपर्क किया। उसने सब लोगों को कहा नहीं, राम सेतु भी है, रामायण कालीन ऐतिहासिक स्थान भी श्रीलंका में है। तो कुछ बड़े महानुभावों ने, महापुरुषों ने, धर्मगुरुओं ने उनको शुभकामना भेज दी। पर मुझे कहीं लगता था कि आज के इस युग में केवल पत्र लिख के काम नहीं चलेगा, कुछ प्रैक्टिकल करना चाहिए।
करना चाहिए।
तो हम लोगों ने, आप जितने प्रबुद्ध मीडिया है, टीवी चैनल हैं, राजनीतिक क्षेत्र के प्रबुद्ध लोग हैं, कुछ समाज सेवी हैं, उन सबको एक चार्टर्ड फ्लाइट बुक किया और श्रीलंका की रामायणकालीन ऐतिहासिक यात्रा करी। वहाँ जाके हम श्रीलंका के श्रीलंका गवर्नमेंट से मिले और उनसे अनुरोध किया कि हमारे स्थानों का संरक्षण करें।
और संतवाणी के श्रोताओं को मैं बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पे चार धामों में रामेश्वरम है। जब भगवान राम लंका विजय की ओर चले तो उन्होंने शिवलिंग की स्थापना करी जो रामेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है। पर यह विशेष बताने की बात है कि युद्ध उपरांत जब भगवान राम पुनः अयोध्या की चले, भारत की ओर चले, तो पुष्प विमान रुक गया। आकाशवाणी हुई कि रावण ब्राह्मण था, ब्राह्मण थे, ज्ञानी थे, उन आपको ब्रह्महत्या का दोष लगा है, उसके निवारण के लिए आपको शिव की प्रार्थना करनी होगी, शिवलिंग की आराधना करनी होगी। पर शिवलिंग कहाँ पे है? और सुमुहूर्त बीता जा रहा है। तो माता सीता जी ने कहा, अगर राम आप शिव का आह्वान कर सकते हैं तो मैं भी शिव की आराध की आराधना करके उनका आह्वान कर सकती हूँ। तो माँ जानकी ने शिव का आह्वान किया और माता सीता जी के द्वारा स्थापित विश्व का एक शिवलिंग है जिसको मुनेश्वरम कहते हैं, वो श्रीलंका में है। तो भारत में राम ने बनाया रामेश्वरम और श्रीलंका में सीता जी ने बनाया मुनेश्वरम। ऐसे ही अशोक वाटिका और सीता जी का अग्नि परीक्षा स्थल जहाँ हनुमान जी आए, ऐसे बहुत सारे ऐतिहासिक स्थान हमको ये बतलाते हैं कि भारतीय संस्कृति पूरे विश्व की संस्कृति है और आज भी वो अनेक देशों में सुरक्षित है।
देश में देखिए, देश में आंदोलन बड़े बड़े होते हैं, बहुत बड़े बड़े आंदोलन होते हैं, हमने बड़े बड़े आंदोलनों को गवाह बनते देखा है। लेकिन देश में एक आध्यात्मिक क्रांति लाने के लिए, ताकि पूरा समूचा देश, हमारी आने वाली पीढ़ी और हमारे जो युवा पीढ़ी है वो अध्यात्म की ओर लौटे, इसके लिए क्या किया जाना चाहिए?
देखिए, ये बहुत समयानुकूल ये प्रश्न है और इसके लिए मैं कहूँगा, एक तो जो भी प्रवचन करता हैं, जो भी कथाकार हैं, जो भी धर्म से जुड़े लोग हैं, वो लोग भगवान बनने की कोशिश नहीं करें।
जी।
ये मैं हृदय से कहना चाहता हूं। हम सब लोगों का कार्य है कि भगवान के प्रकाश को जन समाज तक लेके जाना, उसको धरातल तक लेके जाना। या समझ लीजिए जैसे जिस प्रकार कॉलेज के अंदर अलग अलग विषयों के सब्जेक्ट के टीचर होते हैं, ऐसे हम अध्यात्म और सत्संग के टीचर हैं। हम लोगों को इतना मानना चाहिए और प्रमुखता भगवान की होनी चाहिए। फोटो का चित्र है या मूर्ति है, वो भगवान के मंदिर बनने चाहिए, व्यक्ति के मंदिर नहीं।
नहीं
व्यक्तित्व की पूजा होती है, व्यक्ति की नहीं। पर आजकल बड़ी विडंबना आ गई है कि व्यक्ति अपनी पूजा करवाने लगे हैं। तो जो नई पीढ़ी है इससे दिग्भ्रमित हो रही है। साथ में दूसरी बात है, हमें अध्यात्म के साथ, आज हम अध्यात्म के मान लें, अध्यात्म क्रांति आएगी पुनः, जिस प्रकार से एक भक्ति काल आया था ऐसे ही पुनः भक्ति काल आएगा और उसकी आवश्यकता हमें महसूस होगी। आज वर्ल्ड में सभी प्रकार की टेक्नोलॉजी थी, मेडिकल थे, फिर भी कोरोना से लड़ने के लिए और इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए काढ़े काम आ रहे हैं, देसी इलाज काम आ रहे हैं।
जी जी
जहां हाथ मिलाने की और अनजाने से भी गले मिलने की प्रवृत्ति हो गई थी, भारतीय संस्कृति में दूर से प्रणाम की स्थिति थी, वो पुनः वापस आ रहा है। जहां घर में प्रवेश करने से पहले या कहीं बाहर से आते थे तो हम सीधा ही घर में टेबल बैठते थे, पहले होता था कि हाथ मुंह धो तब अंदर आओ। ये वो जितनी चीज़ें थी जो पूरी लॉजिकल थी, वो वापस आ रही हैं। पहले हम लोगों ने अंधाधुंध अंधाधुंध रूप से आ, पेड़ों की कटाई प्रारंभ कर दी, पर हमारे यहाँ गोवर्धन उत्सव आता है, वो कहता है प्रकृति का संवर्धन करो। वट की पूजा आती है, तुलसी विवाह का आता है, अर्थात ये सब कुछ प्रकृति से जुड़े हुए पर्व हैं जो हम सिखाते हैं प्रकृति से मिलकर रहो अगर आप जीना चाहते हो। तो आज के नई युवा पीढ़ी के लिए हमारी जो शिक्षा पद्धति है उसके अंदर भी संस्कार आने चाहिए, उनके अंदर कहीं ना कहीं सब्जेक्ट होने चाहिए। जिस जिन चीज़ों को हमने अब बिल्कुल पीछे छोड़ दिया है, हम विदेशी चीज़ों को तो बहुत पढ़ा रहे हैं, परंतु भारतीय संस्कृति जो पूरी लॉजिक है उसको हमें पढ़ाना चाहिए।
जी।
साथ में मैं सभी जो दर्शक हैं उन माता पिताओं से ये निवेदन करूंगा कि अपने धर्म को कोसना बंद करें, अपने धर्म के प्रति मजाक उपहास उड़ाना बंद करें, क्योंकि बच्चा चुपचाप आपको देख रहा है और इससे वो दिग्भ्रमित होता है। साथ में अपने धर्म को दृढ़ता से पालन करें। और धर्म केवल मेरी पूजा पद्धति नहीं है, धर्म का अर्थ है अपने कर्तव्यों को सही रूप से निभाना। और SanatanDharm में हमारे जितने देवी देवता वो अपने धर्म को निभाते हैं, चाहे वो राम है चाहे वो कृष्ण है।
जी।
और साथ में हमें ट्रेडिशन और टेक्नोलॉजी को जोड़ना होगा। जैसे चोपड़ा जी, हम लोगों ने जैसे देव दिवाली प्रारंभ की, एक नया विषय था, ऐसे हम लोगों ने डिजिटल सुंदरकांड बनाया, एक पिक्चराइजेशन सुंदरकांड का किया, जिससे छोटे वाला छोटा से छोटा बच्चा भी चित्र देख के आकर्षित होता है, तो जुड़ सके, समझ सके कि सुंदरकांड कहता क्या है।
जी
अभी हमने ऑर्गन डोनेशन को प्रमोट करने के लिए दधीची की कथा करी, ये धर्म के विषय हैं सारे, पर हम उसको नए विषय से जोड़ रहे हैं।
जी।
अभी हम लोगों ने विवाह मंगल के अंदर वैदिक फेरे कैसे होने चाहिए उसका एक कार्यक्रम बनाया। और तो छोटे छोटे विषयों को लेकर don't waste food पर हमने माता की चौकी की, विषय है don't waste food, पर माता की चौकी क्यों?
जी।
माता की चौकी अन्नपूर्णा की है वो, तो अन्न का अपमान नहीं करना। तो हम ऐसे छोटे छोटे विषयों को अगर अपने अध्यात्म से जुड़ेंगे तो ये संदेश हमारी नई पीढ़ी तक जाएंगे, जो बहुत ज़्यादा जरूरी है। और याद रखें, आने वाली पीढ़ी अगर संस्कारित होगी तो राष्ट्र, संस्कृति, SanatanDharm सशक्त होगा, पुष्ट होगा। ये समय की प्रबल आवश्यकता है। मेरा एक निज मत है कि जैसे कई राष्ट्रों में होता है, टेंथ क्लास में जो दसवीं क्लास का बच्चा होता है वो अपने जीवन के की तरफ मुड़ रहा होता है और उसे बहुत सारी समझ आने लगती है। आने वाले समय में कोई ऐसा कानून आए कि टेंथ क्लास के बाद दो महीने की आर्मी ट्रेनिंग कंपलसरी हो जाए, जिस प्रकार अभी एन सी सी है, स्काउट है या और भी प्रकार की चीज़ें, परंतु टेंथ के बाद बच्चे को दो महीने की आर्मी ट्रेनिंग भारतीय सेना कराए, जिससे उसके अंदर भारतवाद का बीज आएगा, उसके मन के अंदर धर्म को लेकर जितनी भ्रांति होंगी वो निकल जाए।
कंपलसरी हो जाए।
तो उनका संस्कारिक और सैनिक शिविर ये दो महीने की ट्रेनिंग का कंपलसरी होना चाहिए, जिसको पूरी जिंदगी वो याद रखेगा। तो ये बहुत जरूरी है।
तो दर्शकों, गुरुजी ने बहुत ही बेहतरीन शब्दों से एक संदेश दिया है कि भारत कि एक नव निर्माण यानी कि राष्ट्र निर्माण करना है तो हमें नैतिक मूल्यों, संस्कारों और संस्कृति की रक्षा के लिए हमें खुद को अध्यात्म से जोड़ना होगा। और संतवाणी चैनल की तरफ से मैं गुरुजी को नमन करता हूं कि वो आज के दौर में भी संतों और सैनिकों का की स्मृति में उनका सम्मान करते हैं और एक भव्य राष्ट्र मंदिर का निर्माण उन्होंने किया है। बहुत बहुत नमन।
जी धन्यवाद।